Welcome back friends in Indian economics lecture number five. पहले के फोर लेक्चर्स में हमने देखा कि लेक्चर नंबर वन में हमने सेंसस को पढ़ा, लेक्चर नंबर टू में इन्फ्लेशन, लेक्चर थ्री में बैंकिंग सिस्टम, लेक्चर फोर में नेशनल इनकम के मेजरमेंट्स को देखा, और आज जो लेक्चर नंबर फाइव है हमारा, इसमें हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, पॉवर्टी और अनएम्प्लॉयमेंट का जो ब्रीफ आइडिया वो देखने वाले हैं। तीनों चीज़ों को, एसडीजी, पॉवर्टी और अनएम्प्लॉयमेंट को देखने वाले हैं। और मैं आपको बता दूं, ये जो लेक्चर्स हैं Economics के, ये वीएलडब्ल्यू के लिए स्पेशल हम बना रहे हैं, एफ डबल ए के लिए ये नहीं है, पहले ही मैं क्लियर कर दूँ। एफ डबल ए के सिलेबस में कुछ टॉपिक हो सकते हैं, सेंसस इन्फ्लेशन जो काम आएगा आपको यहाँ पर, लेकिन उसका एफ डबल ए का सिलेबस इकोनॉमी का अलग है। यहाँ पर क्योंकि इंडियन इकोनॉमी सिर्फ लिखा हुआ है तो उसका बेसिक जो इंडियन इकोनॉमी के कंसेप्ट होते हैं वो यही होते हैं। हमारा एक और लेक्चर आएगा लेक्चर नंबर सिक्स, जिसमें हम गवर्नमेंट स्कीम्स को देखेंगे, ठीक है, वो हमारा लास्ट लेक्चर होगा। तो इसके बाद सिर्फ एक और लेक्चर आना है, तो इकोनॉमी हमने इतनी ही पढ़नी है। बहुत सारे एस्पिरेंट की यही डोट का यही डोट था कि आपने इकोनॉमी नहीं पढ़ाया है। हमारा जनरल अवेयरनेस का ऑलमोस्ट सारा सिलेबस कवर कर दिया हमने, वीडियो लेक्चर्स भी, नोट्स भी, सारी चीज़ आपको प्रोवाइड कर दिए। जस्ट हमारे दो टॉपिक बचते थे, एक इकोनॉमी और दूसरा साइंस एंड टेक्नोलॉजी। इकोनॉमी का भी हमारा बस अब कंप्लीट ही है और अब साइंस एंड टेक्नोलॉजी को भी हम इसके बाद कवर करेंगे। तो इस तरह से हमारा Computer और जनरल अवेयरनेस खास करके वीएलडब्ल्यू के लिए पूरा कंप्लीट हो चुका है ए टू जेड। और अभी जो है अपडेटेड भी हमने नोट्स में अपडेटेड ऐड कर दिया है, वीडियोज़ में भी थोड़ा बहुत जो अपडेटेड चीज़ें हैं वो ऐड कर देंगे। और जितने भी वीडियो लेक्चर्स आते हैं, जितने भी अपडेटेड नोट्स हैं, चाहे वो दो जो ई बुक्स नहीं बनाई थी या इकोनॉमी के लेक्चर, सारी चीज़ें आपको एक ही जगह पे मिलेंगी। जनरल अवेयरनेस के नोट्स में सारी चीज़ें हमने इंक्लूड कर दी है। एक सिंपल ई बुक बनाई है जो ईजिली आप पढ़ भी सकते हो मोबाइल से और उसका प्रिंट आउट भी निकाल सकते हो आसानी से पढ़ने के लिए। Computer के भी हमने कंप्लीट कर दिया सारे, आपको व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, इस पर कंटेक्ट करके आप नोट्स ले सकते हो, क्योंकि वीडियोज़ आप रोज़ रोज़ का बनाना कभी डिफिकल्ट हो जाता है, तो इसीलिए आप अपने हिसाब से नोट्स लेकर एग्जाम ओरिएंटेड नोट्स लें। लाइब्रेरीज में बैठे, लाइब्रेरी में नहीं अपने घर के छत पर बैठे, आप सर्दियाँ आ रही हैं धूप भी लगाओ बैठो, नहीं तो किसी दरिया के किनारे पर बैठो, कहीं बैठो, पढ़ो, नोट्स लो, प्रिंट निकालो, पढ़ो, बस यही आपने करना है। और साथ में शाम को, दिन को पढ़ो, शाम को एमसीक्यूज प्रैक्टिस करो, यही तरीका है सिलेक्शन पाने का। वीडियोस जो है हमने 300 प्लस वीडियोस बना दिए वीएलडब्ल्यू की जीके पे, और Computer पे भी 100 प्लस वीडियोस हैं जो एमसीक्यूज मिलाकर, तो वो सारी आप प्लेलिस्ट में आपको प्रोवाइड कर दूंगा। व्हाट्सअप नंबर पे नोट्स के साथ आपको वीडियोस भी प्रोवाइड कर दूंगा। देखो वीडियोस, नोट्स पढ़ो और तैयारी कंटिन्यू रखो। एग्जाम जो है हो जाएगा जल्दी ही। एग्जाम कैलेंडर जो आप पाँच तारीख का आपको आया, पाँच नंबर का एक दिन के एग्जाम रिसेंटली जो आपने कैलेंडर देखा, बाकी जो नवंबर के और भी दिन है उनमें भी जो है होपफुली जो कैलेंडर आएगा पाँच के बाद के जो दिन है नवंबर के, उनमें हो सकता है VLW, finance account assistant, veterinary pharmacist, stock assistant, इस तरह के जो वाइल्ड लाइफ गार्ड, इस तरह के एग्जाम जो है आपको देखने को मिल सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। ये व्हाट्सअप नंबर आप स्क्रीनशॉट ले लें। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स का अगर हम देखें, ये जो कंसेप्ट सस्टेनेबल डेवलपमेंट का है ये ब्रुंटलैंड कमीशन के द्वारा दिया गया था। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना है। ये कब उन्नीस सौ सतासी में जो ब्रुंटलैंड कमीशन ने आवर कॉमन फ्यूचर जो एक इनका टाइटल था उसके अंदर सस्टेनेबल डेवलपमेंट वर्ड जो है यूज़ किया था आवर कॉमन फ्यूचर के अंदर उन्नीस सौ सतासी में। The sustainable development goal agenda was accepted by all the members of UN in 2012। ये जो एस डी जी, जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स का जो एजेंडा है, ये 2012 में ही सभी मेंबर्स ने एक्सेप्ट कर लिया था रियो डी जेनेरो में जो यूएन की कॉन्फ्रेंस हुई थी। हालांकि 2012 में अब ये इंप्लीमेंट नहीं हुआ। ये जो इंप्लीमेंट होता है S D G sustainable development goals, ये इंप्लीमेंट 2015 में किया जाता है, क्योंकि 2000 से लेकर 2015 तक ऑलरेडी मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स चल रहे थे, उसके कारण 2015 में वो खत्म होते थे मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स। तो अब जो है 2015 में सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को इंप्लीमेंट किया गया और ये जो कम इनटू फोर्स फाइनली जो है इस ये इफेक्टिव होता है एक जनवरी 2016 से जो है ये इफेक्टिव होता है S D G sustainable development goals. पंद्रह साल का इसमें टारगेट रखा गया है कि बीस सौ तीस, दो तीस तक ये जो है इम्प्लीमेंट ये चलेंगे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स। आपको सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के बारे में ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स याद रखना है। सबसे पहले कि इसमें सेवनटीन गोल्स हैं, एक सौ वन हंड्रेड सिक्सटी नाइन टारगेट्स हैं और थ्री हंड्रेड ज़ीरो फोर इंडिकेटर्स हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट्स के। और थ्री पिलर्स का रिसेंटली क्वेश्चन पूछा गया, एसडीजी के थ्री पिलर्स कौन से हैं, वो है आपका इकोनॉमिक, सोशल और इन्वायरमेंट। ये थ्री पिलर्स हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के, तो ये याद रखना है। एक और क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिला था पिछली बार, ट्रिपल बॉटम लाइन का, that is also known as three Ps. और ये थ्री पीज कौन से हैं? People planet profit, people planet profit, triple bottom line जो इसकी टैग लाइन है एसडीजी की, ये भी आपने याद रखनी है थ्री पीज की, people planet profit, people planet profit. Okay, अगर आप एजेंडा देखें, ये जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल दो हज़ार पंद्रह से जो स्टार्ट है तीस तक चलेगा, इसका एजेंडा है ट्रांसफॉर्मिंग फार्मिंग आवर वर्ल्ड, और इसको हम बीस सौ तीस एजेंडा भी कहते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपने याद रखना है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के रिलेटेड। अगर हम बात करें सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को चार कैटेगरीज में डिवाइड किया, इसकी स्कोर्स को देखकर, इसकी स्कोर्स को देखकर इसकी रैंकिंग डिसाइड की जाती है, और रैंकिंग जो है इस चार कैटेगरीज में होती है। जीरो से लेकर अगर उनचास तक स्कोर है तो एस्पिरेंट कैटेगरी में आता है, वो कोई भी कंट्री है अगर वो एस्पिरेंट कंट्री में कैटेगरी में आती है। परफॉर्मर कैटेगरी में पचास से लेकर सिक्सटी फोर तक जो परफॉर्मर्स आते हैं, फ्रंट रनर जो जिसका स्कोर पैंसठ से लेकर चौरानवे तक होता है, और अचीवर जो हंड्रेड परसेंट स्कोर कर लेते हैं, सेवनटीन के सेवनटीन गोल्स को अचीव कर लेते हैं, तो उसको हम कहते हैं वो अचीवर है, हंड्रेड परसेंट स्कोर है उसका। तो ये कैटेगरीज याद रखना, एस्पिरेंट, परफॉर्मर, फ्रंट रनर और अचीवर। दो साल पहले ये कैटेगरी से क्वेश्चन पूछा गया था, तो आपको बताना है फ्रंट रनर कौन सी स्कोर कितना होता है इसका, तो ये कैटेगरीज याद रखना है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल इंडेक्स दो हज़ार तेईस जो नीति आयोग ने मार्च के महीने में रिलीज़ किया था, इसमें जो टॉप परफॉर्मर स्टेट थी इंडिया की, इंडिया का हम इंडेक्स देख रहे हैं, इंडिया का जो इंडेक्स है वो नीति आयोग रिलीज़ करता है, वो इसमें टॉप परफॉर्मिंग एसडीजी में सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में टॉप परफॉर्म केरला ने किया है, और जो यूटीज़ में टॉप परफॉर्म छत्तीसगढ़ ने किया है। वर्स्ट परफॉर्मेंस की बात करें, सबसे लो परफॉर्मेंस है बिहार की इसमें। और ओवरऑल अगर हम जे एंड के की बात करें, जे एंड के का जो इसमें रैंक आता है, स्कोर आता है, वो सिक्सटी सिक्स स्कोर इसमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अचीव करने में लिए हैं। वो इस front runner category, front runner आपको बता दूं, यहाँ पर sixty front runner sixty six score था, तो फ्रंट रनर कैटेगरी में जे एंड के आता है। तो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर सस्टेनेबल जो इंडेक्स है जो कि यूएन ने रिलीज़ किया था, उसके हिसाब से हम देखें हाईएस्ट जो कंट्री है फिनलैंड सबसे टॉप पे आती है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को अचीव करने में। उसके बाद स्वीडन एंड डेनमार्क, सेकंड पे स्वीडन और थर्ड नंबर पे डेनमार्क आती है। ये आपने याद रखना तीनों का नाम, Finland, Sweden and Denmark. And India का रैंक ओवरऑल देखें अभी थोड़ा इंक्रीज हो चुका है दो हज़ार तेईस में, पहले एक सौ बीस पे था, अब जो है इंडिया का रैंक एक सौ बारह पे आ चुका है। सिक्सटी थ्री पॉइंट फोर्टी फाइव स्कोर है और परफॉर्मर कैटेगरी में आती है इंडिया। खास करके रैंक याद रखना एक सौ बारह रैंक है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अचीव करने में। ओवरऑल इन वर्ल्ड में इंडिया का रैंक जो है एक सौ बारह नंबर पे आता है। अब सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में आपको बताया था मैंने सेवनटीन एस डी जीज होते हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स होते हैं, सेवनटीन ये आपके सामने है, क्योंकि अगर स्पेसिफिकली मेंशन होता है टॉपिक तो हम ये सतारह के सतारह याद रखते हैं। हालांकि स्पेसिफिकली मेंशन नहीं है, Economics का एक टॉपिक माना जा सकता है इसको, तो एक स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो या वीडियो पास करके आप इसको एक बार रीड आउट कर सकते हो। सेवनटीन गोल्स कौन कौन से, no poverty, zero hunger, zero good health and wellbeing, quality education, तो ये आप याद भी कर सकते हो।
देखो ये था एसडीजी का। अब हम बात करने वाले हैं पॉवर्टी के रिलेटेड। तो पॉवर्टी देखो, पॉवर्टी में हम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ही डिस्कस करेंगे क्योंकि स्पेसिफिकली मेंशन नहीं है पॉवर्टी, ना ही इकोनॉमी 10 नंबर की है कि हम एक एक पॉइंट पढ़ेंगे। हमने बेस-, बेसिक जो टॉपिक्स हैं इकोनॉमी के वो कवर करने हैं। पॉवर्टी में सबसे पहली चीज़ जो आपको याद रखनी है that is two types of poverty, absolute and relative. Absolute poverty क्या होती है? Condition where household income is below the necessary level to maintain the basic living standard. यानी एक हम कह सकते हैं किसी भी हाउस होल्ड की जो इनकम है वो नेसेसरी लेवल जो बेसिक स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ होता है उसको मेंटेन करने से कम है उसकी इनकम, तो उसको कहेंगे एब्सोल्यूट पॉवर्टी। खाना नहीं है, शेल्टर नहीं है, हाउसिंग नहीं है, सही एब्सोल्यूट पॉवर्टी आ जाता है। रिलेटिव पॉवर्टी होता है from the social perspective, living standard compared with the surrounding measures income inequal. ये, ये अलग चीज़ है। रिलेटिव पॉवर्टी जैसे एक मोहल्ला है, मैं अगर मोहल्ले की पॉवर्टी निकालूं या एक कंट्री, अगर कंट्री में सारे करोड़पति हैं तो उसमें जो लाखपति होगा वो गरीब है, समझ रहे हो ना, सभी करोड़पति हैं उसमें जो लाखपति है वो गरीब है। तो ये रिलेटिव होता है बाकियों के साथ कंपेयर करना। अगर आपके मोहल्ले में सारे अमीर अमीर लोग हैं, आप थोड़े से मिडिल के हो तो वो भी पॉवर्टी कैटेगरी में आ जाएगा। ये इस तरह की पॉवर्टी को रिलेटिव पॉवर्टी कहते हैं, ठीक है। अब हम बात करें पॉवर्टी इंडेक्स 2023, इसमें लोवेस्ट पॉवर्टी, सबसे कम पॉवर्टी जो गरीब लोग हैं वो केरला में है 0.71। अब जो है 0.71 नहीं, अब 0.55, 0.55 पे अब हो चुका है ये परसेंट, एक परसेंट से भी कम लोग जो है पॉवर्टी के, अ, लाइन के नीचे आते हैं। हाईएस्ट पॉवर्टी, सबसे ज़्यादा पॉवर्टी जो है वो बिहार में 51.9% देखने को मिलती है। अ, और अगर हम बात करें पॉवर्टी को एस्टिमेट करने की कमेटीज़ का नाम एटलीस्ट याद रखना, एक्सप्लेनेशन नहीं, आपको पता होना चाहिए which of the following is not a committee to measure the to estimate the poverty, ऐसा पूछा जा सकता है। आपको याद रखना अलग कमेटी, लकड़वाला कमेटी, तेंदुलकर कमेटी, रंगराजन कमेटी, ये सारी कमेटीज़ हैं जो एस्टिमेट जिन्होंने किया है पॉवर्टी को टाइम टू टाइम, तो ये आप कमेटीज़ याद रखना है। ओके, तो ये था पॉवर्टी के रिलेटेड कुछ कंसेप्ट जो आपको मैंने बताया। अब हम बात करें अनएम्प्लॉयमेंट में, अनएम्प्लॉयमेंट में सीधा हम बात करेंगे जो क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपको, वो है आपकी types of unemployment, structural, frictional, cyclic, seasonal और डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट में क्या क्या डिफरेंस है इनमें आपको याद रखना है। सबसे पहली अनएम्प्लॉयमेंट आती है स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट। स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट क्या है? जब मिसमैच हो जाता है jobs available in the market and the skill of the available workers. जितनी जॉब्स हैं लेकिन जो अवेलेबल वर्कर्स हैं उनकी स्किल कितनी है वो मैच नहीं कर रहा है, यानी हमें जॉब फैसिलिटीज़ हैं लेकिन स्किल्ड वर्कर उतने नहीं हैं, तो उसकी वजह से जो अनएम्प्लॉयमेंट आती है उसको स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट कहते हैं। फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट होती है occurs when workers move from one job to another. अब जब देखो एक जॉब बंदे ने छोड़ी है, जब तक वो दूसरी जॉब लेता है, ठीक है, दूसरी जॉब और पहली जॉब छोड़ने और दूसरी लेने के बीच में जो वो बिना जॉब के रहता है, इस तरह की अनएम्प्लॉयमेंट को फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट कहते हैं। ओके, दो पॉइंट आपको समझ आ गए। तीसरा होता है साइक्लिक अनएम्प्लॉयमेंट। साइक्लिक होता है in the business cycle where unemployment rises due to recession and decline with economic growth. जब कभी रिसेशन आ जाता है, रिसेशन आ गया बिल्कुल, यानी उस कंट्री की इकोनॉमी गिर गई, तो वहाँ पर क्या होगा कि अनएम्प्लॉयमेंट ज़्यादा हो जाएगी। उस तरह की अनएम्प्लॉयमेंट जो रिसेशन की वजह से होती है, इकोनॉमिक ग्रोथ जो किसी भी कंट्री की या किसी भी रीजन की इकोनॉमिक ग्रोथ गिरने की वजह से जो अनएम्प्लॉयमेंट आती है उसको साइक्लिक अनएम्प्लॉयमेंट कहते हैं। सीजनल होती है, सीजनल बहुत सिंपल है। एग्रीकल्चर लेबर्स होते हैं, कभी एग्रीकल्चर काम चल रहा है तो घास काटने के लिए कोई लेबर लगा है, किसी भी काम के लिए लगा है या एग्रीकल्चर का, अ, एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व है, तो जब वो सीजन होगा उस हिसाब से वो उनकी जॉब होगी, अदरवाइज वो अनएम्प्लॉयड ही रहेंगे। तो ये एग्रीकल्चर लेबर्स में एग्जाम्पल लगती है सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट की। डिसगाइज होता है more peoples are employed than actually needed, इसको कहते हैं डिसगाइज अनएम्प्लॉयमेंट। इसमें एग्रीगेटर्स आर मैन सीड मेगामीड सीडर्स जो है इसमें एग्जांपल्स आती है डिस्क्रीज्ड अनएम्प्लॉयमेंट में। आई होप जो है अनएम्प्लॉयमेंट की टाइप्स आपको समझ आ गई होगी, आ गई होगी। पॉवर्टी और इसकी दो टाइप्स है, poverty index and estimating committees का आपने कंसेप्ट दिया होगा। तो ये हमने लेक्चर जो कवर किए हैं इसमें इसको आपको नोट्स में अवेलेबल हो जाएंगे, वहाँ से आप रीड आउट कर सकते हैं। जो मैंने आपको स्टार्टिंग में आइडिया दिया है, नोट्स लें, प्रिंट निकालें, वीडियोज़ को आपका लिंक मैं दे दूंगा सभी वीडियोज़ का। जनरल अवेयरनेस और Computer का जो ठेका है ना हमने ले, ले दिया है, यानी टेंशन लेने की बात नहीं है। जनरल अवेयरनेस और Computer हमको आप, आपको, हम आपको कंप्लीट करवा देंगे। इंग्लिश भी हमने पढ़ाई है, उसके नोट्स भी आपको प्रोवाइड करेंगे। रीजनिंग के प्रैक्टिस सेट्स प्रोवाइड करे जाएंगे आपको, और लेक्चर्स रीजनिंग के कहाँ से पढ़ने हैं और Computer के वो भी आपको, सॉरी रीजनिंग और मैथमेटिक के लेक्चर्स भी, यानी ऑलमोस्ट सारा सिलेबस खास करके VLW का आपको टेंशन लेने की बात नहीं, एक ही प्लेस पे आपको मिल जाएगा, एग्जाम ओरिएंटेड मिलेगा। बिल्कुल हमने हर एक पॉइंट को देखकर, एग्जाम की चीज़ों को देखकर समझ कर तैयार किया है आपके लिए, तो आप अपनी तैयारी कंटिन्यू रखें। तो ये व्हाट्सअप नंबर आपके सामने है, फिर से बता देता हूँ, ये व्हाट्सअप नंबर है, इस पर कंटेक्ट कर सकते हैं। आपको जो है अवेलेबल करवा दिए है सारा कंटेंट। आपको मैं बता दूं, जिन एस्पिरेंट ने पहले नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे किए हुए हैं, नोट्स लिए हैं, अब वो जो अपडेटेड नोट्स हमने तैयार किए हैं वो उनको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे। यानी जिन्होंने नाइन्टी नाइन पे किए हैं, जिन्होंने नाइन्टी नाइन पे किए उनके लिए वो जो अपडेटेड नोट्स जो ई बुक्स दो बनाई हैं वो फ्री मिलेंगे। जो नए स्टूडेंट्स हैं उनको नाइन्टी नाइन सिर्फ चार्ज किया जाएगा ओनली। इसमें सारी चीज़ें M C Q, video lecture, notes सारी बिल्कुल आसान आपके लिए कर दिया। पढ़ना, आप पढ़ें, आप बैठें कहीं पर ठंडे दिमाग से बैठें और पढ़ें। Thank you.